सो फर्स्ट हम स्टार्ट करेंगे citral से। अगर आप citral के बारे में देखोगे तो आप एक बात ध्यान देना कि आपको सभी natural products की स्ट्रक्चर एटलीस्ट याद करनी पड़ेगी। अगर आपको स्ट्रक्चर याद नहीं होगी तो आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। सिर्फ स्ट्रक्चर याद है और जनरल synthesis मेथड या structure determination मेथड पता है तो आप लिख सकते हो, प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। पर स्ट्रक्चर गलत लिख दी तो सब गलत हो जाएगा। और सबसे पहले आपको उसकी स्ट्रक्चर और उसके बेसिक इंट्रोडक्शन ही बताना होता है कि citral बेसिकली आपको उसका क्या यूज़ होता है, ठीक है, और इसका इम्पॉर्टेंट ये किस तरह का इसका नेचर होता है। तो अब जैसे कि citral हुआ तो ये ए साइक्लिक टर्पेनॉइड है, साइक्लिक तो है नहीं तो ये ए साइक्लिक हो गया, तो साइक्लिक जो रिएक्शन होगी वो ये नहीं देगा, ठीक है। अब ये citral कहाँ मिलता है बेसिकली आपको, जैसे कि लेमन ग्रास ऑयल्स में आपको मिलता है। थोड़ा उसका बेसिक इंट्रोडक्शन दे देना और स्ट्रक्चर बहुत अच्छे से याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर structure determination की बात करें तो citral का सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, मॉलिक्यूलर फार्मूला। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। सो मॉलिक्यूलर फार्मूला आपको, अगर आपको स्ट्रक्चर याद है तो सीधा काउंट करके भी लिख सकते हो, ठीक है। और अगर किसी को बहुत अच्छे से याद होता है तो वो याद कर सकता है। अब एक एक करके रिएक्शन पे आ जाओ। तो देखो जब हम citral का ब्रोमिनेशन करवाते हैं तो वो क्या फॉर्म करता है, टेट्राब्रोमो डेरिवेटिव फॉर्म करता है। उसके थ्रू हम ये बता सकते हैं कि इसमें डबल बॉन्ड कितने प्रेजेंट है। ये डबल बॉन्ड फाइंड आउट करने की एक बहुत यूजफुल रिएक्शन है, ये आप हर एक में लिख सकते हो। जितने डबल बॉन्ड है उतना आप उतना बता सकते हो कि अगर जैसे कि दो डबल बॉन्ड थे तो यहाँ पे टेट्रा ब्रोमो डेरिवेटिव फॉर्म हुआ, ठीक है। अगर सिंगल डबल बॉन्ड होता तो यहाँ पे डाई ब्रोमो डेरिवेटिव फॉर्म होता, ओके। नेक्स्ट is कि ये it form monooxime with hydroxyl amine, so the carbonyl group is present. ये मैंने आपको बताया था कि कार्बोनिल ग्रुप की जो हमने रिएक्शन पढ़ी थी की रिएक्शन, तो उसमें था कि वो क्या करते हैं, आपके ऑक्सीम्स के साथ में रिएक्ट करते हैं। तो क्योंकि citral के अंदर आपने देखा होगा कि आपका एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, इसलिए यहाँ पे आप, आपने इसने क्या दिया, ये जनरल रिएक्शन दी यहाँ पे। With the Tollens reagent the aldehyde group convert in acid. तो ये भी मैंने आपको बताया था कि एल्डिहाइड्स का क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन देता है, जिसके अंदर जो ग्रुप होगा उसके अगर आपको जनरल रिएक्शन पता है so you can write the, किसी भी आप टर्पेनॉइड के बारे में लिख सकते हो, जनरल मेथड अगर आपको पता है। सो, देखो हमने ग्रुप की बात कर ली, हमने डबल बॉन्ड्स की बात कर ली। अब हम बात करेंगे स्पेक्ट्रोस्कोपी की कि अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड हमने किसके थ्रू निकाला, हमने यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी के थ्रू निकाला। फिर हम बात करते हैं कि आपका on heating with the K H S O four it dehydrate and crystallize to P cymene. जब हम इसको हीट देंगे तो इसका डिहाइड्रेशन हो जाएगा और आपको एक साइक्लिक रिंग मिल जाएगी। और ये आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये सिंपली आपको रिएक्शन राइटिंग में पूछ सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट।
इस रिएक्शन से ही हम ये बता सकते हैं कि इसके स्केलेटन में कितने कार्बन है, क्योंकि इसने जो आपका पी साइमिन फॉर्म किया उसके अंदर कितने कार्बन थे, टेन कार्बन थे, इसलिए इसका स्केलेटन कैसा हुआ, टेन कार्बन वाला हुआ। अब इसकी कुछ जनरल रिएक्शन अगर आप देखोगे, जैसे हम ऑक्सीडेशन करवाते हैं citral का with alkaline K M N O four या किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ में, तो यहाँ पे देखो ऑक्सीडेशन कैसे होगा। सबसे पहले यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो जाएगा, एक तो इस डबल बॉन्ड पे, एक इस डबल बॉन्ड पे ऑक्सीडेशन हो जाएगा। के एम एन ओ फोर का फीचर होता है कि ये ब्रेक करके क्या करता है आपका सी ओ एच या ऑक्सीडेशन करता है, और साथ में आपको क्या मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ब्रेकिंग हुआ है तो यहाँ पे आपका एसीटोन भी फॉर्म होगा, ठीक है। और साथ इसके साथ में आपको ऑक्सैलिक एसिड मिलेगा। तो जनरल हमने ऑक्सीडे ऑक्सीडेशन रिएक्शन लिखी यहाँ पे। नेक्स्ट इज ओजोनोलाइसिस। मैंने आपको जनरल रिएक्शन में बताया था कि हम ओजोनोलाइसिस रिएक्शन का यूज़ करते हैं। तो ओजोनोलाइसिस रिएक्शन बहुत ईजी है, यहाँ आपको इजीली यहाँ पे ओजोनोलाइसिस करवाना है। By the oxidation reaction of structure of citral confirm as, ये इंपॉर्टेंट है बहुत। अगर आप डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखते हैं तो जितना भी आपने structure determination किया है, जो भी रिएक्शन आपको आती है आपने लिख दी अपनी तरफ से, और एंड में आपको लिखना है कि हाँ आपने ये रिएक्शन इस स्ट्रक्चर को कंफर्म किया है, क्योंकि आप स्ट्रक्चर लेके उसका कंफर्मेशन नहीं कर सकते, आप डाटा लेके स्ट्रक्चर का कंफर्मेशन कर सकते हो। नाउ एट द लास्ट हम synthesis पढ़ते हैं। पहले structure determination आता है, फिर synthesis आता है। आपको केवल synthesis भी पूछ सकते हैं या फिर ओनली structure determination भी पूछ सकते हैं। synthesis जब आपको बहुत सारे मिलेंगे, एक टर्पेनॉइड या एक natural product को सिंथेसाइज करने के बहुत सारे मेथड होते हैं। मैंने यहाँ पे सिंपलेस्ट मेथड लिया था क्योंकि मैं इतना ज़्यादा मैं बहुत ईजी मेथड में चलती थी, बस आंसर आपका करेक्ट होना चाहिए। सो, अगर आपको ईजीएस्ट मेथड चूज़ करना है तो यहाँ पे आपको ईजीएस्ट मेथड मिलेगा, इससे ईजी आपको कोई मेथड नहीं मिलेगा, ठीक है। सो, जो स्टेप वन है उसमें हम क्या करते हैं, formation of N carbon nucleophile, कोई भी कार्बन न्यूक्लियोफाइल की फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। आ, हमने यहाँ पे एल्काइन ली है, उससे हमने न्यूक्लियोफाइल की फॉर्मेशन की। In the second step nucleophilic addition होगा, addition of carbon nucleophile to the acetone. तो हमने ये जो न्यूक्लियोफाइल जनरेट किया है उसकी हमने क्या किया, एसीटोन से रिएक्शन करवाई। तो यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, इस पर अटैक हो जाएगा। अटैक होने के बाद में आपको ये ये यहाँ पे आ, इसका अटैचमेंट हो गया। इन द थर्ड स्टेप हम क्या करवाते हैं, रिडक्शन करवाते हैं। आ, क्यों रिडक्शन, हम जब एल्काइन का रिडक्शन करवाएंगे तो आपको क्या, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगी, एल्कीन में कन्वर्ट हो जाएगी। हमने ये एल्काइन लेके क्यों चले, हमने ये न्यूक्लियोफाइल इसलिए जनरेट किया क्योंकि हमारे citral के अंदर एक ऑब्वियस है कि डबल बॉन्ड होता है, तो हमें ट्रिपल बॉन्ड से हम उसको रिड्यूस करवा सकते हैं, इसलिए हमने डबल ट्रिपल बॉन्ड लिया, ठीक है। फिर हमने क्या करवाया, एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन करवाया। किसके थ्रू करवाया हमने, पी बी आर थ्री के थ्रू करवाया, ठीक है। आपको पता है पी बी आर थ्री से हम एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन करवा सकते हैं। तो जब हमने सब्स्टिट्यूशन कराया तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारा बी आर अटैच हो गया।
स्टेप नंबर फोर थोड़ा फाइव थोड़ा डिफरेंट है। इसमें हम एक कार्बेनाइन को जनरेट करेंगे हमारे इथाइल एसिटो एसिटेट से। इथाइल एसिटो एसिटेट हमने क्यों यूज़ किया है? क्योंकि हमें ये ग्रुप उसमें ऐड करना है, citral के स्ट्रक्चर में हमें ऐड करना है। तो हमने सबसे पहले यहाँ पे एक बेस यूज़ किया, यहाँ पे हमने एक कार्बेनाइन को जनरेट किया। अब ये कार्बेनाइन जो हमारा स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ था उसके उसके ऊपर क्या करेगा, अटैक करेगा। जब ये अटैक करेगा तो यहाँ पे फाइनली आपको एक बीटा कीटो एस्टर मिल जाएगा, जिसकी स्ट्रक्चर थोड़ी थोड़ी हमारे citral से मिलती है। उसके बाद में हम इसका हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे और हीट देंगे, तो उसके बाद जब हम हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो ये पूरा ग्रुप जो हमारा एस्टर ग्रुप था यहाँ से क्या हो जाएगा, इसका रिमूवल हो जाएगा। एंड जिसको हम बाद में कन्वर्ट कर लेंगे हमारे टेट्रा अल्कोहल में, और उसके रिडक्शन, जब हम उसका रिडक्शन करवाएंगे तो हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा आपका, रिडक्शन के बाद में हमें एसिडिफिकेशन करवाना पड़ेगा, उसके बाद में आपको एज अ फाइनल स्ट्रक्चर में आपको citral देखने को मिलेगा। ये थोड़ा synthesis आपको याद करने में प्रॉब्लम होगी, I know, but natural product चीज़ ही ऐसी है। स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन मैं आपको ईजीएस्ट समझा दूंगी, इतना मुझे पता है कि आप एक बार एक का सीख लोगे ना तो आप बाहर सबका लिख लोगे। synthesis मैंने मोस्ट ईजीएस्ट मेथड यहाँ पे प्रोवाइड करवाया है, एक दो बारी प्रैक्टिस करना आपको याद हो जाएगा। So our next terpenoid is geraniol. Geraniol और citral की स्ट्रक्चर सिमिलर सी है, आपने देखा होगा सिर्फ यहाँ पे C H two O H का डिफरेंस है, बाकी स्ट्रक्चर इनकी सिमिलर टाइप है। सो जेरिनॉल कहाँ पे मिलता है, जैसे कि आपका रो, रोज हुआ, लेमन ग्रास और लेवेंडर ऑयल, जैसे, जैसे citral जहाँ पे प्रेजेंट होता है वहीं पे प्रेजेंट होता है। सिंपली देखा जाए तो अगर आपको citral के स्ट्रक्चर याद है तो आपको जेरिनॉल की भी याद हो जाएगी, ठीक है। इसीलिए मैं दोनों को साथ में करवा रही हूँ, याद करने में आपको ईजी रहेगा। अब सबसे पहले अगर हम जेरिनॉल के स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन की बात करेंगे तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, मॉलिक्यूलर फार्मूला। देन उसके बाद में हम इसकी डबल बॉन्ड की फाइंड आउट स्ट्रक्चर रिएक्शन लिखेंगे, तो वो सेम है, आपके बी आर टू से करवाइए या आप रिडक्शन करवाइए, तो ये रिएक्शन आपको लिखनी ही है जब आपको डबल बॉन्ड का डिटर्मिनेशन करना है, ठीक है। सो उसके बाद में क्योंकि यहाँ पे आपको टेट्राब्रोमोजेरिनॉल मिला इसलिए यहाँ पे क्या है, दो डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। फिर हम नेचर ऑफ ऑक्सीजन को चेक करेंगे। नेचर ऑफ ऑक्सीजन को चेक करने के लिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है कि it give red colour with ceric ammonium nitrate, so the hydroxyl group present in the molecule. Okay, geraniol form acetate with acetic anhydride at the room temperature. आपको याद आया होगा, ये मैंने करवाई थी आपको रिएक्शन, राइट, याद आया? ये जनरल रिएक्शन है, हमने यहाँ पे लिख दी। अगर आपको कुछ भी याद नहीं है तो आप सिंपल लिख सकते हो, ठीक है, चलेगा। तो आप अगर Terpenoids की जनरल स्ट्रक्चर determination को यहाँ पे लिखोगे तो भी चलेगा, बस यूं नहीं कि साइक्लिक रिंग नहीं है और फिर उसकी रिएक्शन लिख रहे हो तो गलत हो जाएगा। Geraniol on oxidation with M N O two, oxidation आप किसी भी रिएजेंट के साथ में करवा सकते हो। Give aldehyde Which identify identified as citral, the aldehyde on reduction give with L I L H four give geraniol. So देखो ये इसकी जो रिएक्शन है ये इंपॉर्टेंट है। जो हमने जेरिनॉल लिया, जब हम इसका ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो आपको एक ऐसी स्ट्रक्चर मिलती है जो क्या है, citral है, और अगर हम citral का रिडक्शन करवाएंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, जेरिनॉल मिल जाएगा। सो ये एक इंटर कन्वर्जन रिएक्शन हो गई दोनों की। सो जेरिनॉल में मैंने आपको यूवी स्पेक्ट्रा वगैरह ये इस नोट्स में नहीं लिखा है क्योंकि citral के सिमिलर ही है, तो ये सेम चीज़ें आप राइट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। synthesis की बात कर लेते हैं। तो देखो synthesis आप देखोगे फर्स्ट स्टेप हम सेम वैसे ही चल रहे हैं, हमने एक न्यूक्लियोफाइल अटैच जनरेट किया, फिर उसकी एसीटोन से रिएक्शन कराई, फिर हमने उसका क्या करवा दिया, रिडक्शन करवा दिया। थोड़ा सा यहाँ पे चेंज आया है थर्ड स्टेप में जाके कि हमने यहाँ पे रिडक्शन करवा। स्टेप फोर में जो साइक्लिक रिंग फॉर्म होगी यहाँ पे, उसमें बेसिकली देखो ये डबल बॉन्ड यहाँ इस सी एच टू पे अटैक करेगा, फिर ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होगा, ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होगा, ये रिएक्शन यहाँ पे इसका इंपॉर्टेंट पार्ट रखती है। उसके बाद में देखो यहाँ पे क्योंकि ये बॉन्ड शिफ्टिंग हुई तो आपकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से हो जाएगी, ओपन करके मैंने लिखा है। और फिर उसके बाद में हमारा, हमने फिर से एक और एल्कीन को यूज़ किया, अ, हमने यहाँ पे फिर से एक न्यूक्लियोफाइल जनरेट किया था जो कार्बोनिल पे अटैक करेगा, कार्बोनिल पे अटैक करेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, इससे देखो ये अटैच हो गया, ठीक है। सेम पूरी चेन है, यहाँ पे से हमने इसका अटैचमेंट कर दिया, जिसका हम बाद में जब रिडक्शन करवाएंगे, ये रिडक्शन करवाया हमने तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, आपकी डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया और आपको जेरिनॉल मिल गया बाय द एसिडिफिकेशन। सो जेरिनॉल का अगर आप synthesis देखोगे तो citral से थोड़ा इजी है, citral का थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट था, बट दोनों ही बहुत, आ, मैंने मोस्ट ईजीएस्ट यहाँ पे मेथड आपके लिए फाइंड आउट करके बताए थे। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कुछ अदर Terpenoids के साथ में। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and comment and subscribe to my channel. Thank you for watching.